दोस्तों हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों अगर आप महादेव को सच्चे दिल से मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें हर हर महादेव जरूर लिखें। शिव शंकर भोलेनाथ के शिवलिंग पर चढ़े हुए बेलपत्र को खाने से क्या होता है? दोस्तों अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई समस्या चल रही है, पैसे की कमी है, नौकरी नहीं लग का रही है, बीमारियों से ग्रसित है या फिर बेटियों की शादी नहीं हो का रही है, किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है, आज का वीडियो देखिए, आपकी समस्त समस्याओं का निवारण होगा। अपने जीवन के यह पाँच से दस मिनट, केवल पाँच से दस मिनट दीजिए इस वीडियो को, और मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं खुद आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपसे वादा करता हूँ कि आपको भगवान शिव शंकर भोलेनाथ की कृपा बनेगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे हाथ जोड़ के विनती है, अगर आप महादेव को मानते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट में हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तुभ्यं जरूर लिखें, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए। दोस्तों शिव जी पर चढ़ा बेलपत्र को खाने से शरीर के सभी प्रकार के रोग दोष दूर हो जाते हैं। शरीर में जितने भी रोग होते हैं, अगर आप बेलपत्र नित रूप से खाते हैं तो आप रोगों से बचते हैं। वादे दोष, पित्त दोष, कफ दोष या तीन प्रकार के दोष बताए गए हैं और इन्हीं तीन प्रकार के दोषों की वजह से आपके शरीर में अन्य दोष उत्पन्न होते हैं। अगर आप अपने जीवन में बिना रोगों के रहना चाहते हैं तो आपको बेलपत्र का नित्य सेवन करना चाहिए। दोस्तों आपने देखा होगा कि हमारे जीवन में कई लोग होते हैं जो मीट, मछली, मुर्गा जैसे तामसिक भोजन कर लेते हैं, शराब पीते हैं, चैनी चैनी गुटखा तंबाकू ये सब चीज जो होती है उसका धारण करते हैं, परंतु एक समय के बाद उन्हें लगता है कि जो वह खा पी रहे द वह गलत चीज, परंतु अब वह यह जो पाप कर चुके हैं उसको कैसे खत्म करें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, नित्य कम से कम ज्यादा नहीं तो एक महीने में दस से पंद्रह बार अगर आप भोलेनाथ भगवान शिव शंकर पर चढ़ा हुआ बेलपत्र का प्रसाद धारण करेंगे तो जो तामसिक गुण होते हैं वो पूर्णतः आपके शरीर से खत्म हो जाएंगे। आपने कभी भी मीट, मछली, मुर्ग इस प्रकार का कुछ भी सेवन किया है, आपने शराब पिया है, आप इस पाप से मुक्ति पाना चाहते हैं तो आपको नित्य बेलपत्र का सेवन करना अत्यंत आवश्यक है। इसके सेवन से आपके शरीर शुद्ध होता है। आप अपने अशुद्ध शरीर को पूर्ण रूप से स्वस्थ बनाने के लिए पूर्णता संपन्न का जाते हैं। आपको भगवान शिव शंकर भोलेनाथ के इस प्रसाद को ग्रहण करना अत्यंत आवश्यक है। आज ही से शुरू कर दीजिए। नित्य पंच बेलपत्र खाई, तीन सुबह दो शाम में खाई है। अगर नित्य खाते हैं तो यह आपके शरीर में तमाम गुण को समाप्त कर देगा। किसी भी प्रकार की बीमारियां हैं पूर्णता समाप्त कर देगा। बेलपत्र खाने से आपका भाग्य भी बदलने लगेगा, आपका भाग्य बलवान हो जाएगा। दोस्तों कैसे भी आपके दुर।
भाग्य हूँ। जिस समस्या बेलपत्र खाना शुरू कर देंगे आपके दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाते हैं, आपकी किस्मत आपके तकदीर फिर आपके अनुरूप चलने लगती है। इसके बाद आयुर्वेद में भी कहा जाता है कि बेलपत्र को खाने से आपका जो रक्त होता है, खून होता है, वह साफ होता है। अगर खून संबंधित, रक्त संबंधित कोई बीमारी है, नित्य पंच बेलपत्र खाई, पांच बेलपत्र खाने के बाद आपके शरीर में जो खून में किसी भी प्रकार की गंदगी है वह धीमे धीमे खत्म होने लगेगी, आपका शरीर बहुत ही स्वच्छ हो जाएगा। एक बेलपत्र खाई, दूसरे दिन दो बेलपत्र खाई, तीसरे दिन तीन बेलपत्र खाई। इस प्रकार से आपको जो बेलपत्र खाने का क्रम है उसको बढ़ाना होगा, धीरे धीरे खाई, लेकिन खाना जरूर है ताकि आपके शरीर का जो खून है वह बिल्कुल शुद्ध हो जाए, साफ हो जाए। मैं दोस्तों आपको बता डन की जो बेलपत्र होता है वह फिल्टर करने का कम भी करता है आपके शरीर को। जैसे आपके शरीर में किडनी होती है, किडनी क्या करती है, जो पानी होता है, जो खून होता है उसको फिल्ट्रेट करती, उसी प्रकार से जो बेलपत्र है वो भी आपके शरीर में जो अशुद्ध चीज होती है, आपके खून में जो गंदगी होती है उसको साफ कर देते हैं, फिल्टर कर देता है। दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा ओम नमः शिवाय और वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। सभी दोस्तों को ये शेयर कीजिएगा, बहुत ही जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी है। साथ में दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे, शिवलिंग पर चढ़ाना बेलपत्र नेट रूप से एक महीने तक खाने से आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ति होगी। जी हाँ, आपकी कई ऐसी इच्छाएं होती होंगी कि यह पैसा मुझे मिल जाए, आपके सामने वाला जो व्यक्ति रहता है घर के आसपास वो आप समीर है, आप चाहते हैं कि आप भी उतना पैसा कमाएं, आप भी मेहनत बहुत करते होंगे लेकिन उत्तर धन नहीं कम पाते हैं जितना सामने वाला व्यक्ति धन कम ले जाता है बिना मेहनत के। क्योंकि दोस्तों मेहनत तो सभी लोग करते हैं पैसा कमाने के लिए, लेकिन किस्मत की भी कोई बात होती है, किस्मत भी कोई चीज़ होती है और यह किस्मत उन्हें लोगों का साथ देती है जो लोग नित्य रूप से भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी हाँ हमारे भगवान की पूजा करते हैं। और भगवान आपको मालूम है भगवान शंकर का जिनके ऊपर आशीर्वाद होता है उन पर कभी भी किसी प्रकार समस्या नहीं आती है, किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं लगती, पैसे की कमी नहीं होती है। दोस्तों आपके जीवन में खुशी कम है, आप पैसा भी है आपके पास, खुशी लेकिन नहीं है, शांति नहीं है, आपके मन में हमेशा समस्या बनी रहती है, कोई किसी प्रकार की उलझन बनी रहती है, तो आप विश्वास मनिया बेलपत्र का सेवन करिए, हमेशा आपका मन जो वो शांत रहेगा, किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी। आजकल के दैनिक जीवन में देखा गया है लोग छोटी से छोटी बातों में चिड़चिड़ा जाते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, घर में रहने वाले लोगों से आसपास में लड़ाई झगड़ा करने लगते हैं क्योंकि उनका मैन जो होता है वह शांत नहीं होता है। यही वजह है अगर आप बेलपत्र का सेवन करेंगे तो यह सारी समस्याओं का समाधान आपको मिलेगा। साथ में दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि बेलपत्र के सेवन करने से सांसारिक जो मोहमाया होती है वह समाप्त होने लगती है। आपको ज़्यादा पैसा कमाने की इच्छा नहीं करेगी, फिर आप जितना पैसा कम रहे हैं उसी में खुश रहेंगे, लेकिन खुशी आपके पास ही रहेगी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं वह बातें आपको यहाँ पर बता जो आपको नहीं बतानी चाहिए, लेकिन मैं आपको बता डन कि भगवान शिव शंकर का जो प्रसाद है, अगर आपको उसको ग्रहण करते हैं तो आपके जीवन में सभी प्रकार की समस्याओं का निवारण होगा। या मेरा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का आपसे वादा है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आपके समस्याओं का निर्धारण होगा। दोस्तों, हम आपको बता दें कि आपको पता होना चाहिए कि जो बेलपत्र होता, अगर आप उसको नित्य रूप से खाते हैं तो आपको सीड या का प्राप्त होता है, अर्थात आप जान जाते हैं कि भूत भविष्य वर्तमान में क्या होने वाला है, आने वाले समय को आप पहले से बाप लेते हैं। इसीलिए भगवान का जो आशीर्वाद होता है वो धीमे धीमे आपके ऊपर चढ़ने लगता है। जैसा कि आपको मालूम है, जो शिवलिंग पर चढ़ा बेलपत्र होता है वो कोई असाधारण, कोई ऐसा छोटा मोटा बेलपत्र नहीं होता, उसे पर भगवान शिव शंकर भोलेनाथ की खुद की कृपा होती है। इसीलिए मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करूंगा, आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्याएं चल रही हैं, एक बार कहने हमारे कहने से आप इसको शुरू कीजिए, आपकी बीमारी तकलीफ सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। तो मित्रों, अगर वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और नीचे कमेंट में हर हर महादेव या श्री शिवाय नमस्तुभ्यं जरूर लिखें, जिससे कि आपकी मनोकामना जल्दी पूरी हो जाए।